तो सबसे पहले आप ये देख पा रहे हैं कि यहाँ जो कॉस्मिक तरंगे हैं, ये विद्युत चुम्बकीय तरंग न होकर आवेशित कण है। शेष आप गामा रेज से लगाई रेडियो तक जितने भी तरंगे देख रहे हैं, ये सभी तरंगे विद्युत चुम्बकीय तरंग की श्रेणी में आती है। अब आपको इसमें कुछ नहीं याद रखना है, केवल ये याद रखना है कि इसका क्रम क्या है। इसका क्रम है कॉस्मिक रेज, उसके उपरांत गामा रेज, फिर एक्स रेज, उसके उपरांत अल्ट्रावेव यानी परावैगनी किरण, फिर विजिबल यानी दृश्य प्रकाश, उसके उपरांत आईआर यानी इंफ्रारेड जिसे हम अवरक्त किरणें भी कहते हैं, फिर एमडब्ल्यू यानी माइक्रोवेव यानी सूक्ष्म तरंगे, और सबसे आखिरी में रेडियो तरंगे हमें याद रखनी है। अब इस क्रम में अगर हम बढ़ते जाएं तो जो वेवलेंथ है वो भी उसी क्रम में बढ़ता जाएगा। जैसे सबसे कम वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य की बात करें तो कॉस्मिक रेज का होता है, और सबसे अधिक वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य की बात करें तो रेडियो तरंगों का होता है। अब परीक्षा में आपको यही क्रम दे सकते हैं कि आप तरंग दैर्ध्य के आधार पर निम्नलिखित तरंगों को क्रमबद्ध कीजिए, या बढ़ते या घटते क्रम में जो भी दे सकता है आपको, अवरोही या आरोही दोनों क्रम में। तो यदि आप इसे याद रखते हैं, इस क्रम को याद रखते हैं, तो आप कई सारे प्रश्न कर ले जाएंगे। उसी प्रकार अगर ऊर्जा की बात करें तो ऊर्जा सबसे अधिक कॉस्मिक रेज का होता है, वही सबसे कम एनर्जी रेडियो तरंगों की होती है। आपको ज़्यादा याद न रखकर बस तरंग दैर्ध्य के बारे में याद रखना है कि कॉस्मिक रेज का तरंग सबसे कम होता है, वही रेडियो का जो हमारी रेडियो तरंगें होती हैं उसका जो तरंग दैर्ध्य होता है वो सबसे अधिक होता है। शेष जितने भी फैक्ट्स है या जितने भी, चाहे एनर्जी हो जाए, चाहे बेंड हो जाए, चाहे फ्रिक्वेंसी हो जाए या स्कैटरिंग हो जाए, तो ये सभी उसके विपरीत होते हैं। जैसे सबसे अधिक आवृत्ति की बात करें यानी फ्रिक्वेंसी की बात करें तो वो होता है कॉस्मिक रेज का, वही सबसे कम फ्रिक्वेंसी यानी आवृत्ति की बात करें तो वो होता है रेडियो तरंगों का।
वही प्रकीर्णन की बात करें स्कैटरिंग की, तो कॉस्मिक रेज का जो प्रकीर्णन है वो सबसे अधिक है और सबसे कम प्रकीर्णन रेडियो का। आप चाहे तो ये भी क्रम उसी प्रकार है जैसे हम इस क्रम में आगे बढ़ रहे हैं, आप चाहे तो ऐसे भी ले सकते हैं कि सबसे अधिक कॉस्मिक रेज का जो एनर्जी है उसके उपरांत गामा रेज का, फिर एक्स रेज का, फिर यूवी का, उसके उपरांत जो वायलेट कलर है उसका, फिर इंडिगो कलर का, फिर ब्लू का, उसके उपरांत ग्रीन का, फिर येलो का, ऑरेंज का, फिर रेड का और उसके बाद आईआर यानी इंफ्रारेड का। तो केवल आपको ये जो मैंने चित्र प्रस्तुत किया है इसी को याद रखना है और आप देखेंगे कि आप कई सारे पीवाईक्यू को कर ले जाएंगे इस फैक्ट से संबंधित, इस टॉपिक से संबंधित। ठीक है, तो आपको केवल याद रखना है एनर्जी के बारे में, बेंड यानी विचलन के बारे में, फ्रीक्वेंसी के बारे में और स्कैटरिंग के बारे में। ठीक है, तो जब हम प्रश्न सॉल्व करेंगे तो ये चीज़ें आपको क्लियर होती जाएंगी। तो चलिए चलते हैं प्रश्न की तरफ। तो हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक प्रकार के तरंगों का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है अवरक्त तरंगे। अवरक्त तरंगों की सहायता से हम रात्रि में भी देख सकते हैं। अगर बात की जाए कि अवरक्त तरंगों की खोज किसने की है, तो इसकी खोज का श्रेय विलियम हर्शल को जाता है। हमारा दूसरा प्रश्न है, इसमें कथन ए दिया है, रेडियो तरंगे चुंबकीय क्षेत्र में विचलित हो जाते हैं। वही कारण आर दिया है, रेडियो तरंगे इन तरंगों की प्रकृति विद्युत चुंबकीय होती है। तो ऑप्शन दिया है ए तथा आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। दूसरा ऑप्शन दिया है ए तथा आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ऑप्शन सी है ए सही है परंतु आर गलत है और ऑप्शन डी है ए गलत है परंतु आर सही है। तो सबसे पहले जो कथन ए दिया है वो रेडियो तरंगे चुंबकीय क्षेत्र में विचलित हो जाती है, तो ये गलत है क्योंकि रेडियो तरंगे चुंबकीय क्षेत्र में विचलित न होकर जबकि ये खुद एक विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं, तो ये कथन गलत हो जाएगा। जबकि दूसरा कथन दिया है कि रेडियो तरंगों की प्रकृति विद्युत चुंबकीय है, तो ये बिल्कुल ही सही दिया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए गलत परंतु आर सही है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, टेलीविज़न के दूरस्थ नियंत्रण के लिए किस प्रकार के विद्युत चुम्बकीय विकिरण का प्रयोग किया जाता है? तो टेलीविज़न के दूरस्थ नियंत्रण के लिए किस प्रकार के विद्युत चुम्बकीय तरंगों का प्रयोग किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है अवरक्त तरंगे यानी इंफ्रारेड। ठीक है, तो इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, सामान्य टीवी रिमोट कंट्रोल में उपयोग की जाने वाली तरंगें होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर भी है अवरक्त तरंगे। तो टीवी रिमोट में भी हम अवरक्त तरंगों का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, कॉस्मिक किरणें किस प्रकार के कण है? तो शुरुआत में ही आपको मैंने बता दिया था कि कॉस्मिक किरणें आवेशित कण होते हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सीटी स्कैन करने में प्रयोग में लाई जाती है। तो सीटी स्कैन करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है आपका एक्स किरणें। सीटी स्कैन इसको हम लोग कंप्यूटराइज एक्सियन टोमोग्राफी कहते हैं, जैसे कैट, जिसे कभी-कभी सीटी स्कैन भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विकिरण में ऊर्जा प्रति क्वांटम सर्वाधिक होती है? तो यहाँ पे आपको अगर वो चित्र याद है तो आप इसे कर ले जाएंगे। तो ये बोल, बोल रहा है कि किसमें सर्वाधिक ऊर्जा होगी, तो ऊर्जा उसी की होगी जिसका जो तरंग दैर्ध्य होगा वो कम होगा। तो हम ऑप्शन में देख लेंगे कि तरंग दैर्ध्य किसका कम है। तो ये हो गया 320 से 400, ये 200 से 280, ये 280 से 320, ये है 400 से 600 नैनोमीटर तक। तो सबसे कम हम देख पा रहे हैं कि इसी तरंग दैर्ध्य का मान है 200 से 280 नैनोमीटर, यानी तरंग दैर्ध्य इसका सबसे कम है तो इसकी एनर्जी सबसे ज़्यादा होगी। तो एनर्जी ज़्यादा होगी वही तरंग दैर्ध्य कम होगी। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए चलते हैं आठवें नंबर क्वेश्चन पे। तो निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है?
ऋणात्मक आवेश। अब ये तो विद्युत चुम्बकीय तरंगे हैं तो एक्स किरणें होगा नहीं। अब बचा अल्फा, बीटा, गामा, ठीक है। तो जो अल्फा किरणें होती है ये धनावेशित किरणें होती है, टू एच ई फोर, ये धनावेशित होती है। गामा किरणें न्यूट्रल होती है तो ये भी नहीं होगा। तो हमारा आंसर हो गया बीटा कण, ये ऋणावेशित कण होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी तरंग लंबाई सबसे अधिक होती है? तो सीधा सीधा पूछा है कि तरंग दैर्ध्य किसकी सबसे अधिक होती है, तो हमने शुरुआत में ही पढ़ा था कि रेडियो तरंगों की तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ सबसे अधिक होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दसवां क्वेश्चन है, रडार का प्रयोग मुख्य रूप से किया जाता है। तो रडार का प्रयोग नाम से ही स्पष्ट है, रडार यानी रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग। तो रेडियो तरंगे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की उपस्थिति और स्थिति का ज्ञात करने में हम इसका प्रयोग करते हैं। चलिए ग्यारहवें क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से कौन सा कथन एक्स किरणों के लिए सत्य नहीं है? तो एक्स किरणें बहुत छोटे तरंग दैर्ध्य का विद्युत चुम्बकीय विकिरण है, बात सही है। जी हाँ, इसका जो तरंग दैर्ध्य होता है वो कम होता है, तीसरे नंबर पे सबसे कम है। उसके उपरांत एक्स किरणें परमाणु में इलेक्ट्रॉनों के ऊर्जा परिवर्तन से उत्पन्न होती है, बिल्कुल। एक्स किरणों में विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र होते हैं, ये नहीं, एक्स किरणों में विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र नहीं, जबकि ये खुद एक विद्युत चुंबकीय प्रकृति का होता है, तो ये गलत हो जाएगा, यानी कि हमारा ऑप्शन ही यही होगा। अच्छा चलिए डी नंबर भी देख लेते हैं। एक्स किरणों की उच्च आवृत्ति के फलस्वरूप इसका प्रयोग क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए करते हैं, तो ये बात सत्य है, इसे आप याद रखिएगा, किसी क्वेश्चन में पूछ सकता है कि एक्स किरणों की जो उच्च आवृत्ति होती है इसके फलस्वरूप हम इसका प्रयोग क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए भी करते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी यांत्रिक तरंग है? तो शुरू में ही हम लोग पढ़ चुके हैं कि एक्स किरणें, रेडियो तरंगे और इंफ्रारेड यानी अवरक्त तरंगे, ये तीनों के तीनों विद्युत चुंबकीय प्रकृति की हैं, यानी यांत्रिक तरंग हो गया आपका ध्वनि तरंगे। आज का हमारा आखिरी प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन तरंगों को ध्रुवीकृत नहीं किया जा सकता?
तो जितने भी विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं, इसे हम ध्रुवीकृत कर सकते हैं, तो नहीं किया जा सकता ये पूछा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ध्वनि तरंग। तो आज के लिए इतना ही मित्रों, उम्मीद है ये पूरे प्रश्न आप कर पाए होंगे। और आपको याद रखना है केवल जो पहला जो हमारा टॉपिक था, जो हम हमने पहले आपको इमेज दिखाई थी, उसी को याद रखना है। न हो सके तो उसे आप नोट करके उसे आप सामने दीवारों पे लगा के इसे याद कर सकते हैं। आपको ये क्रम याद रखनी है और ये याद रखना है कि तरंग दैर्ध्य कम होता है शुरू में और सबसे अधिक होता है रेडियो का। और शेष जितने भी बातें हैं, चाहे वो एनर्जी की ले लीजिए, विचलन की ले लीजिए या फ्रिक्वेंसी यानी आवृत्ति के ले लीजिए या प्रकीर्णन, ये सभी तरंग दैर्ध्य के विपरीत होते हैं और ये घटती हुई अवस्था में होते हैं। तो इसे आप देखते जाएंगे, बार-बार देखेंगे तो ये याद हो जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार।